हेलो एवरीवन, इस रूल में हम डिस्कस करेंगे आपकी छह इंपॉर्टेंट आपकी वर्ब्स जो एग्जामिनेशन में काफ़ी बार पूछी जाती है। एसएससी का कोई भी एग्जामिनेशन और हर एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तीन आपके इंट्रांजिटिव वर्ब और तीन आपकी ट्रांजिटिव वर्ब है। ओके, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ इंट्रांजिटिव और ट्रांजिटिव वर्ब का क्या कॉन्सेप्ट है। इंट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब होती है जो अपने साथ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट या फिर आपका कह सकते हैं आपका कोई भी ऑब्जेक्ट लेके नहीं चलती है। ओके, ट्रांजिटिव वर्ब वो होती है जो अपने साथ ऑब्जेक्ट लेके चलती है। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। तो हम बात करेंगे, देखो यहाँ पे जो वर्ब है जैसे लाई हो गया, राइज हो गया और फॉल हो गया, ये इंट्रांजिटिव है, मतलब इनके बाद इनका ऑब्जेक्ट नहीं लिखा होगा। सिंपल सी बात है। ओके, ले हो गया, रेज हो गया और फेल हो गया, ये आपकी क्या होती है, ट्रांजिटिव वर्ब होती है और इनके बाद इनका ऑब्जेक्ट लिखा होता है। ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, आपका प्रोनाउन हो सकता है या फिर नाउन हो सकता है। सिंपल सी बात है। अब पहले हम क्या करते हैं, इन तीन इंट्रांजिटिव वर्ब को डिस्कस कर लेते हैं, मतलब जिनका ऑब्जेक्ट नहीं होता। तो पहली वर्ब है लाई, इसका जो सेकंड फॉर्म होता है वो होता है ले, और इसका जो थर्ड फॉर्म होता है लेन होता है, ध्यान रखिएगा। इसका मीनिंग क्या होता है आपका, कहीं पे लेटना, ओके, या फिर वी कैन से आपका कहीं पे कोई चीज पड़े होना। ओके, कोई चीज पड़ी हुई है कहीं पे तो हम यहाँ पे यूज करेंगे आपका लाई वर्ब, ठीक है। राइज की अगर हम बात करेंगे तो इसका अगर सेकंड फॉर्म की बात करेंगे तो होगा आपका रोज, और थर्ड फॉर्म होगा इसका राइजन। इसका मतलब है आपका किसी चीज का ऊपर उठना, ओके, कोई वो नहीं होगा वहां पे, डुअर नहीं होगा, कोई चीज अपने आप उठ रही है, ओके। या फिर आपका हम किसी चीज का बढ़ना कह सकते हैं, कि कोई चीज बढ़ रही है, जैसे इन्फ्लेशन रेट बढ़ जाता है, ओके, तो वो आपका कोई बढ़ा थोड़ी रहा है, ओके, वो चीजें हैं जिससे क्या इफेक्ट पड़ रहा है महंगाई पे, चीजें हो रही है जिनसे इफेक्ट पड़ रहा है महंगाई पे, तो जो इन्फ्लेशन रेट है वो बढ़ रहा है, ओके। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, जब भी आपका किसी चीज का बढ़ना, चढ़ना, जाना, ओके, या फिर आपका वीकेंड से ऊपर उठना का सेंस होगा, तो वहां पे हम क्या करेंगे, राइज यूज करेंगे। फॉल की बात करेंगे तो फॉल का सेकेंड फॉर्म आपका फेल होगा, थर्ड फॉर्म आपका क्या होगा, फॉलन होगा। फॉल मतलब सभी को पता है गिरना, ओके, गिर जाना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, आप तीनों को एग्जाम्पल देखेंगे, ठीक है। पहला हम लाई का एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो एग्जाम्पल क्या है आपका, I lie down on the sofa every afternoon. तो यहाँ पे आई जो है वो आपका प्रोनाउन है, सब्जेक्ट है, लाई जो है वो आपका मेन वर्ब है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। आई के साथ प्लूरल वर्ब यूज होती है, सभी को पता होना चाहिए, ओके। डाउन यहाँ पे आपका एडवर्ब है, वेयर, कहाँ लेटता है, नीचे, okay. On the sofa, sofa पे, ओके। तो यहाँ पे ऑन प्रपोजिशन है, द आर्टिकल क्या कर रहा है, सोफा नाउन को क्या कर रहा है, डिटरमाइन कर रहा है। द सोफा आपका नाउन फ्रेज है जो ऑन प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ऑन द सोफा क्या है आपका, वेयर का रिप्लाई दे रहा है, कहाँ, सोफा पे, ओके। तो ये क्या आपका एडवर्ब है। एवरी आफ्टरनून की बात करेंगे तो आफ्टरनून नाउन है, एवरी डिटर्मिनर है जो आफ्टरनून नाउन को क्या कर रहा है, डिटरमाइन कर रहा है। ये भी क्या आपका एडवर्ब है, कब का रिप्लाई दे रहा है, ओके, when, when का, व्हेन का, वाई का, वेयर का रिप्लाई, हाउ का रिप्लाई देने वाले वर्ड्स फ्रेजेस आपके एडवर्ब होते हैं, सिंपल सी बात है, ओके। तो एवरी आफ्टरनून कब, ओके, हर आफ्टरनून को, तो ये आपका क्या एडवर्ब है। तो लाइक के बाद देखो डाउन लिखा है जो एडवर्ब है। मैंने क्या बताया था कि अगर लाइक के बाद, लाई के बाद लाई आपका इंट्रांजिटिव ऑब्वियसली, ओके, तो इसके बाद अगर आपका नाउन फ्रेज होगा, प्रोनाउन फ्रेज होगा तो गलत है वो, ओके, क्योंकि ये इंट्रांजिटिव, इसके बाद एडवर्ब हो सकता है या फिर आपका कुछ भी नहीं होगा, क्लियर है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो एग्जाम्पल है वो आपका क्या होगा, राइज वर्ब का, उसको भी हम क्या कर लेते हैं, डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो क्या लिखा हुआ आपका, the sun rises in the east. तो यहाँ पे द आर्टिकल जो सन नाउन को क्या कर रहा है, डिटरमाइन कर रहा है, द सन नाउन फ्रेज हो, ये आपका सब्जेक्ट है। यहाँ पे सन सिंगुलर है तो राइजेस वर्ब भी आपका सिंगुलर है, ओके, राइज प्लूरल होता और राइजेस आपका सिंगुलर होता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना। इन द ईस्ट की हम बात करेंगे तो इन प्रेपोजिशन हो गया, द आर्टिकल ईस्ट नाउन को क्या कर रहा है, डिटरमाइन कर रहा है, द ईस्ट नाउन फ्रेज है और ये आपका क्या है, इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ये वेयर का रिप्लाई कहाँ, ओके, उगता है कहाँ, ओके, तो ये वेयर का रिप्लाई है, वेयर का रिप्लाई है, तो ये इन द ईस्ट जो है ना ये आपका क्या है, एडवर्ब की तरह काम कर रहा है। राइजेस के बाद देखो कोई नाउन फ्रेज लिखा हुआ है, प्रोनाउन फ्रेज लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ, तो इसका मतलब ये क्या है आपका इंट्रांजिटिव वर्ब है। इंट्रांजिटिव वर्ब का कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता और ऑब्जेक्ट होने का काम सिर्फ और सिर्फ नाउन या फिर आपका प्रोनाउन का है, उसके अलावा कोई भी चीज आपका सेंटेंस में वर्ब का प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट नहीं हो सकती। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, ये है आपका फॉल वर्ब का। देखो क्या लिखा है, the leaves fall from the trees in the autumn, okay. तो यहाँ पे क्या है आपका द आर्टिकल लिखा हुआ है, द आर्टिकल क्या कर रहा है, लीव नाउन को क्या कर रहा है, डिटरमाइन कर रहा है। लीव्स है नाउन प्लूरल है तो सब्जेक्ट प्लूरल है, तो प्लूरल वर्ब हम यहाँ पे यूज करेंगे। फ्रॉम द ट्रीज की हम बात करेंगे तो द आर्टिकल क्या कर रहा है, ट्रीज नाउन को डिटरमाइन कर रहा है। द ट्रीज आपका क्या है, नाउन फ्रेज, और ये आपका क्या है, फ्रॉम प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ये भी रिप्लाई है आपका कहाँ, ओके, पत्ते गिर रहे हैं कहाँ से, ओके, वेयर का रिप्लाई तो ये आपका एडवर्ब है, ओके, और ये आपका क्या है, कब का है, किस समय गिर रहे हैं, ओके, तो वहां पे आपको रिप्लाई मिल रहा है व्हेन का, तो ये आपका एडवर्ब फ्रेज हो गया। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो तीन वर्ब्स हमने डिस्कस कर ली, लाई, राइज और फॉल, ओके। इनके सेकंड थर्ड फॉर्म मैंने स्टार्टिंग में बता दिया, आपको ध्यान रखना है। ये आपके इंट्रांजिटिव वर्ब होती है, इनके बाद आपका ऑब्जेक्ट नहीं लिखा होता है। अब हम चलते हैं आपका ट्रांजिटिव वर्ब पे। तो यहाँ पे आपकी बात करेंगे ट्रांजिटिव वर्ब की, तो वह है आपकी ले, रेज और आपका फेल। ले का जो सेकंड फॉर्म होगा लेड होगा, थर्ड फॉर्म आपका लेड होगा, रेज का सेकंड फॉर्म रेज्ड और थर्ड फॉर्म रेज्ड, फेल का सेकंड फॉर्म आपका फेल्ड और थर्ड फॉर्म आपका फेल्ड। ओके, ले का मतलब होता है आपका वी कैन से आपका किसी व्यक्ति या फिर किसी वस्तु को लेटाना। ओके, वहां पर डूअर चाहिए होगा। ओके, लाइक मैं किसी चीज को लेटा रहा हूं, किसी चीज को रख रहा हूं, तो मैं कर रहा हूं ये एक्शन, तो वहां पे डूअर चाहिए। ओके, तो ये चीज के सेंस में हम ले का यूज करेंगे। रेज उठाना। ओके, लाइक मैं किसी पेन को उठा रहा हूं, किसी बॉटल को उठा रहा हूं, ओके, कोई वेट आपका लिफ्ट कर रहा हूं, ओके, तो वो रेज हो गया। तो कुछ उठाना यानी आपका रेज। फेल का मतलब जो होता है ध्यान रखिएगा, फेल बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में काफी ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करता है। फेल सेकेंड फॉर्म में फॉल वर्ब का एक ऐसी फेल वर्ब होती है जो फर्स्ट फॉर्म में फेल होती है, सेकेंड फॉर्म में फेल्ड होती है, थर्ड फॉर्म में फेल्ड होती है। इसका मतलब है किसी पेड़ को काट डालना, ओके, काट कर उसको गिरा देना, ओके, that is fail. एक एक करके तीनों के एग्जाम्पल हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक सेंटेंस लिखा हुआ आपका, please lay the book on the table. तो प्लीज आपका क्या एक्सक्लेमेशन है, सभी को पता है। ले यहाँ पे आपका मेन वर्ब है, यहाँ पे यू जो है वो आपका सब्जेक्ट अंडरस्टूड है क्योंकि ये इंपेरेटिव स्ट्रक्चर है। इंपेरेटिव सेंटेंसेस में क्या होता है, यू जो सब्जेक्ट होता है वो अंडरस्टूड होता है, लिखा हुआ नहीं मिलेगा। क्लियर है? ओके, तो ले आपका क्या है, मेन वर्ब है यहाँ पे। ओके, क्लियर है। द बुक की बात करेंगे तो बुक आपका क्या है, नाउन है। द आर्टिकल क्या कर रहा है, बुक नाउन को डिटरमाइन कर रहा है। द बुक नाउन फ्रेज है और ये ले वर्ब का ऑब्जेक्ट है। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट दे दिया मैंने, ले वर्ब को ऑब्जेक्ट दे दिया, इसका मतलब ले यहाँ पे क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब है, सिंपल सी बात है। ऑन द टेबल की हम बात करेंगे तो ऑन प्रपोजिशन हो गया, द आर्टिकल टेबल नाउन को डिटरमाइन कर रहा है। ओके, द टेबल जो नाउन फ्रेज है ऑन प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, कहाँ का रिप्लाई, कहाँ रखी भाई किताब। ओके, तो रिप्लाई मिला टेबल पर। ओके, तो ये कहाँ का रिप्लाई है, तो ये आपका एडवर्ब हो गया। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, दूसरी वर्ब भी डिस्कस कर लेंगे जो कि आपका रेज है। रेज की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ he raised his hand to ask a question. Okay, तो ही आपका सब्जेक्ट हो गया, रेज आपका वर्ब हो गया। क्लियर है। सेकंड फॉर्म में पास्ट की हम बात करें, हिज हैंड की बात करेंगे तो हैंड नाउन है, हिज आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव है जो क्या कर रहा है, हैंड नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। हिज हैंड नाउन फ्रेज है और ये रेज वर्ब का ऑब्जेक्ट है। कुछ उठाया, क्या उठाया, रिप्लाई मिला हाथ उठाया। ओके, तो ये ऑब्जेक्ट है, इसका मतलब रेज ट्रांजिटिव वर्ब है। टू आस्क का क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो टू आस्क इन्फिनेटिव है, अ क्वेश्चन आपका नाउन फ्रेज है जो टू आस्क इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट है। क्वेश्चन की आके क्वेश्चन की बात करेंगे तो ये आर्टिकल क्या कर रहा है, क्वेश्चन नाउन को डिटरमाइन कर रहा है। अ क्वेश्चन नाउन फ्रेज है, ये टू आस्क इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट। अब देखो ये है क्या, क्यों उसने हाथ रेज करा? Why why did he raise his hand तो ये वाई का reply okay to ask a question तो ये आपका एडवर्ब है क्योंकि ये वाई का रिप्लाई है। ये इन्फिनिटिव फ्रेज है और एडवर्ब की तरह यहाँ पे काम करा। सिंपल फंडा है यार, सबको सिंपल होता है, बस एक समझने का तरीका होना चाहिए ओके सबको सिंपल। नेक्स्ट देखो आपका क्या लिखा हुआ they felled the old tree in the backyard तो दे आपका सब्जेक्ट है फेल्ड आपका वर्ब है सेकंड फॉर्म में फेल का second form felled third form felled okay felled what क्या गिरा उन्होंने ओके क्या काटा ओके तो रिप्लाई मिला the old tree the article old adjective tree noun है। नाउन फ्रेज है, ये फेल्ड वर्ब का ऑब्जेक्ट हो गया। ऑब्जेक्ट दिया हुआ तो फेल्ड ट्रांजिटिव है। इन द बैकयार्ड की हम बात करेंगे इन प्रपोजिशन हो गया बैकयार्ड नाउन हो गया द आर्टिकल बैकयार्ड नाउन को क्या कर रहा है डिटरमाइन कर रहा है the backyard noun phrase in preposition का ऑब्जेक्ट हो गया। और ये वेयर का रिप्लाई अगेन कहाँ की बात हो रही है, ठीक है? तो ये आपको ध्यान रखना है, जो चीज़ मैंने बताई है डिटेल में इसको आपने अच्छे से ध्यान रखना है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन जब बनता है तो बहुत दिक्कत होती है, ठीक है? तो वही आपको ध्यान रखना है, लाई राइज और फॉल ये आपकी ट्रांजिटिव हो गई और रेज होगी ले हो गई और फेल हो गई, ये आपके ट्रांजिटिव हो गए। मिलते हैं the next section till then जय हिंद, जय भारत।